करनाल स्थित राष्ट्रीय गेहूं अनुसंधान संस्थान ने देश में वर्ष 2020-21 के लिए 108 मिलियन टन गेहूं उत्पादन का लक्ष्य रखा है। संस्थान के निदेशक डॉक्टर ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह ने बताया कि उनके संस्थान ने गेहूं की ऐसी अनेक किस्में विकसित कर किसानों तक पहुंचाई हैं, जो न केवल अधिक पैदावार देने में सक्षम है बल्कि बीमारी रोधी भी हैं। किसानों के लिए एडवाइजरी जारी करते हुए उन्होंने कहा कि बिजाई का समय शुरू हो चुका है। किसानों को बीज का चयन करते समय सावधानी बरतने की जरूरत है। किसान वैज्ञानिकों द्वारा विकसित डीबीडब्ल्यू एक सौ सत्तासी, दो सौ बाईस और तीन हजार छियासी जैसी किस्मों का ही प्रयोग करें। इसके अलावा वैज्ञानिक विधि से ही खेत की जुताई व खाद का प्रयोग करेंगे तो उन्हें निश्चित रूप से ज़्यादा पैदावार मिलेगी और लाभ होगा। संस्थान निदेशक ने कहा कि विश्व खाद्य दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संस्थान द्वारा विकसित दो नई किस्मों डीबीडब्ल्यू तीन सौ तीन और डीबीडब्ल्यू अड़तालीस को रिलीज किया है। इन्हें जल्द ही किसानों को उपलब्ध कराया जाएगा। इन किस्मों में प्रोटीन और अन्य पोषक तत्वों की भरपूर मात्रा है और इनका प्रति हेक्टेयर उत्पादन 80 क्विंटल है, जो कृषि में एक क्रांतिकारी परिवर्तन लाने वाला होगा। ये जैव संवर्धित किस्में हैं।
दिया था डीबीडब्ल्यू एक सौ सतासी और डीबीडब्ल्यू दो सौ बाईस। उसी कड़ी में एक नई किस्म इस बार किसानों को समय से बिजाई के लिए दे रहे हैं डीबीडब्ल्यू तीन सौ तीन, जो बहुत जल्द किसानों के पास उपलब्ध हो सकेगी। और आपको याद होगा कि विश्व खाद्य दिवस के अवसर पर अक्टूबर 16 को प्रधानमंत्री ने डीबीडब्ल्यू तीन सौ तीन और डीडीडब्ल्यू फोर्टी एट अड़तालीस जो किस्म है वो बायो जैव संवर्धित है, इसमें प्रोटीन की मात्रा अलग अधिक है और भी जो तत्व हैं वो ज़्यादा है, तो उसको राष्ट्र को समर्पित किया था। तो ये किस्में दोनों हैं जो खासतौर से किसानों को हम इस वर्ष नई लेके आए।